राम राम भाई और बहनों, एक बार फिर हाजिर हैं आपके लिए नए वीडियो लेके। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे मुख्यमंत्री कन्यादान योजना के बारे में। इस योजना में सरकार है वो लड़की की शादी के लिए इक्यावन हज़ार रुपये दे रही है। तो आज के इस वीडियो में अपन संपूर्ण जानकारी लेंगे कि इसका आवेदन कैसे करना है, इसकी पात्रता क्या है, इसका लाभ लेने के लिए अपने को क्या करना पड़ेगा, संपूर्ण कंप्लीट डिटेल अपन इस आज के इस वीडियो में जानेंगे। साथ ही हम आपके जितने भी सवाल है सभी सवालों के जवाब है इस वीडियो के अंदर देंगे।
घर की फुलवारी में सबसे महकता फूल होती हैं बेटियां। हर माँ बाप का सपना होता है कि उसकी बेटी का विवाह हर्षोल्लास से हो। इसी सपने को साकार करने के लिए राजस्थान सरकार आर्थिक दृष्टि से कमजोर परिवार की बेटियों के लिए लेकर आई है मुख्यमंत्री कन्यादान योजना।
मेरे बच्चे के शादी के लिए मैं परेशान रहता था। मुख्यमंत्री कन्यादान योजना के बारे में पता पड़ा तो मैंने फार्म भरा तो मुझे क-, मुख्यमंत्री कन्यादान के लिए सहायता प्राप्त हुई। धन्यवाद।
Mukhyamantri कन्यादान योजना से मतलब अवगत अवगत करवाया गया। इससे मैंने लाभ उठाया और मेरे बच्चे की शादी अच्छे से करी और इस योजना के लिए मैं धन्यवाद देती हूँ।
बेटियों के विवाह में मदद देने के लिए हर कदम साथ खड़ी है राजस्थान सरकार।
तो ये था विवरण राजस्थान सरकार की ऑफिशियल वेबसाइट पर Kanyadan Yojana के बारे में दिया गया ऐड है। अपन जानते हैं अब इसके बारे में संपूर्ण डिटेल से कि यह आवेदन कैसे करना है, पूरी जानकारी इस वीडियो में लेंगे। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले अपन जानते हैं योजना का उद्देश्य क्या है। योजना का उद्देश्य राज्य के जितने भी गरीब परिवार हैं उनकी बेटियों की विवाह के लिए आर्थिक वित्तीय राशि प्रदान करना है, क्योंकि राज्य में आर्थिक रूप से कमजोर परिवार के लोगों का जीवन व्यापन करना बहुत ही कठिन होता है, जिससे वह अपनी बेटी की शादी तक का खर्चा नहीं उठा पाता है। ऐसे में उन्हें जगह-जगह से कर्ज लेना पड़ता है और कर्ज समय पे ना चुकाने पर बहुत सी दिक्कतें और परेशानियों का सामना करना पड़ता है। सरकार द्वारा इस समस्या को देखते हुए इस योजना को शुरू किया गया है, जिससे कन्या को विवाह के लिए किसी पर निर्भर नहीं रहना पड़े। इस योजना के माध्यम से गरीब परिवार की बेटी की शादी के लिए परेशानी नहीं झेलनी पड़ेगी और उन्हें आर्थिक सहायता भी मिल जाएगी, जिससे उनके जीवन में भी सुधार आ पाएगा। मतलब कन्याओं की शादी के लिए ये योजना है लागू की गई है। बात करते हैं मुख्यमंत्री कन्यादान योजना के लाभ और विशेषताएं क्या है। योजना में मिलने वाले लाभ को अपन जान लेते हैं। ये योजना राजस्थान सरकार द्वारा मुख्यमंत्री कन्यादान योजना है वो शुरू की गई है। राज्य में जितने भी गरीब रेखा से नीचे अपने जीवन यापन कर रहे हैं परिवार हैं, उनकी बेटियां शादी के लिए आर्थिक सहायता राशि है वो दी जाती है। परिवार की केवल दो कन्याओं के लिए योजना का लाभ हो दिया जाएगा। योजना के कार्यान्वयन की समीक्षा जिला स्तर पर की जाएगी। समिति की बैठक हर तीन महीने में आयोजित की जाती है। योजना का लाभ लेने के लिए एक निर्धारित फॉर्मेट में आवेदन फॉर्म हो जमा करना होगा। ये हम आगे बताएंगे आपको कैसे अप्लाई करना है। आर्थिक सहायता राशि इकतीस हज़ार रुपये तक होगी।
यह राशि लाभार्थी के बैंक खाते में ट्रांसफ़र की जाएगी। इसके लिए आवेदक खुद का बैंक खाता होना चाहिए और जो आधार से जुड़ा होना चाहिए। अगर किसी बालिका ने दसवीं पास कर ली है तो उन्हीं के विवाह में इकतालीस हज़ार रुपये प्रदान किए जाएंगे। इसके अलावा अगर यदि किसी बालिका ने ग्रेजुएशन पास की है तो उसकी विवाह में इक्यावन हज़ार रुपये की आर्थिक मदद है वो की जाएगी। अब योजना का आवेदन है, ये ध्यान देना है, शादी के एक महीने पहले या शादी के छः महीने पश्चात डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को प्रस्तुत करना होगा या ऑनलाइन आवेदन है वो करना होगा। अगर कोई भी नागरिक शादी से पहले योजना का आवेदन करता है तो ऐसे में जिला अधिकारी द्वारा आवेदन की सत्यापन की पुष्टि खुद करेगा। मतलब जिला अधिकारी है वो खुद ये पुष्टि करेगा कि उसका विवाह हो रहा है या नहीं हो रहा है, ये जो आवेदन किया गया है इसके बारे में। अब आगे बात करते हैं योजना के तहत जितने भी बीपीएल परिवार लाभार्थी होंगे उनको बीपीएल का प्रमाण पत्र है वो देना पड़ेगा। और अन्य अगर कोई कास्ट के हैं जैसे S C, S T, O B C वाले हैं तो उनको भी अपनी कास्ट का सर्टिफिकेट है वो जमा करवाना होगा। आवेदन शहर से हो या ग्रामीण से, योजना का आवेदन जिला मुख्यालय पे ही होगा और ये जिला अधिकारी को प्रस्तुत करना होगा। ये आवेदन है, आपको ऑनलाइन भी आवेदन कर सकते हैं या ऑफलाइन भी आवेदन कर सकते हैं, दोनों प्रकार से आप ये आवेदन है वो कर सकते हैं। इसमें ध्यान देने वाली बात है, ये आवेदन आपको तभी करना है या तो शादी से एक महीने पहले या शादी के छः महीने बाद तक आप ये आवेदन कर सकते हैं। Mukhyamantri Kanyadan Yojana हेतु पात्रता क्या है? अब अगर आप भी इस योजना में मिलने वाले लाभ प्राप्त करना चाहते हैं तो इसके लिए आपकी पात्रता का पता होना बहुत ही ज़रूरी है। आज हम आपको इस योजना से जुड़ी पात्रता के बारे में बताने जा रहे हैं, इसको ध्यानपूर्वक पढ़ लीजिए। राजस्थान राज्य के मूल निवासी नागरिक इस योजना का लाभ ले सकते हैं। जिसके आवेदन की आयु 18 वर्ष से अधिक होगी वह इस योजना को आवेदन करने के लिए पात्र समझी जाएंगी। परिवार की केवल दो कन्या योजना हेतु पात्रता होगी। योजना का लाभ है अंत्योदय या बीपीएल कार्ड धारक, आस्था कार्ड धारक या परिवार की बेटियों को मिलेगा। जिन महिलाओं के पति की मृत्यु हो गई है और उन्हें दोबारा शादी नहीं की होगी तो ऐसे महिलाओं को, बेटियों को भी इस योजना का पात्र समझा जाएगा। अगर किसी विधवा महिला की आय पचास हज़ार या उससे कम है तो उनकी बेटियों की शादी के लिए भी आर्थिक सहायता है वो प्रदान की जाएगी। यदि आवेदक के परिवार में पच्चीस साल या उससे अधिक उम्र का कोई भी कमाने वाला आदमी नहीं है या उसकी आय है वो पचास हज़ार रुपये है उससे अधिक नहीं है तो ये उसका लाभ भी उन उस परिवार को ये दिया जाएगा। मतलब अगर आपके परिवार में कोई पच्चीस साल की उम्र का है या कोई कमाने वाला नहीं है या पचास हज़ार रुपये से आपकी आय अधिक नहीं है तो आपको इसका लाभ मिल जाएगा। जिन कन्याओं के माता पिता में से एक की मृत्यु हो गई तो ऐसे कन्या भी इस योजना में आवेदन करने के पात्र मानी जाएगी। यदि आवेदक के माता पिता दोनों ही जीवित नहीं है और परिवार में किसी अन्य सदस्य भी आय पचास हज़ार से अधिक नहीं है तो वह भी इस योजना का लाभ है वो ले सकता है। मतलब इसका लाभ लेने के लिए सालाना आय है परिवार की पचास हज़ार रुपये से अधिक नहीं होनी चाहिए। अब योजना है तो आवश्यक दस्तावेज क्या क्या चाहिए वो अपन जान लेते हैं।
आज हम आपको राजस्थान Mukhyamantri Kanyadan Yojana का आवेदन करने के लिए जो भी डॉक्यूमेंट्स चाहिए वो यहाँ पे दिखाए गए। आधार कार्ड चाहिए, पासपोर्ट साइज फ़ोटो चाहिए, बैंक की पासबुक चाहिए और बैंक की पासबुक में अपना आधार कार्ड है वो अपडेट करवा ले। मूल निवास प्रमाण पत्र चाहिए, विवाह प्रमाण पत्र चाहिए। अगर शादी से पहले अप्लाई कर रहे हैं तो आपको शादी का सर्टिफिकेट चाहिए, रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर चाहिए, बैंक डिटेल चाहिए, आयु प्रमाण पत्र चाहिए, बीपीएल राशन कार्ड चाहिए, अंत्योदय राशन कार्ड चाहिए, आय प्रमाण पत्र चाहिए और जाति प्रमाण पत्र चाहिए। ये सारे डॉक्यूमेंट्स हैं वो लगेंगे, जिससे क्या है ये आपको अधिकतम लाभ है वो मिल सके। अगर दसवीं पास की मार्कशीट लगाते हैं तो आपको इकतालीस हज़ार रुपये मिलेंगे और अगर आपने कॉलेज कंप्लीट के लिए है तो आपको इक्यावन हज़ार रुपये इसमें लाभ मिलेंगे। अब बात करते हैं राजस्थान Mukhyamantri Kanyadan Yojana के अंतर्गत आवेदन है वो कैसे कर सकते हैं। यदि आप भी इस योजना में मिलने वाले लाभ लेना चाहते हैं तो इसके लिए आप अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो आप ऑनलाइन ई मित्र के माध्यम से आवेदन कर सकते हैं। ई मित्र वाले को बोलिए अपना उसका फॉर्म भर दे। सारा फॉर्म कंप्लीट भरने के बाद में जो डॉक्यूमेंट्स मैंने बताए यहाँ पे ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपको अपलोड करने होंगे। सभी जानकारी भरने के बाद संचालक द्वारा आपको फॉर्म सबमिट कर दिया जाएगा। फॉर्म सबमिट होने के पश्चात आपकी आवेदन प्रक्रिया पूरी हो जाएगी, जिसके बाद वो आपको एक रेफरेंस नंबर या रजिस्ट्रेशन नंबर मिलेगा। ये आपको इसका प्रिंट आउट भी ले लेना है और ये रेफरेंस नंबर के ज़रिए ही आप अपने फॉर्म की आवेदन स्थिति है वो ट्रैक कर सकते हैं कि कब तक आपका पेमेंट आएगा, क्या आपका आवेदन है वो अप्रूव्ड हुआ है या रिजेक्ट हुआ है या कुछ कारण वजह से वापस आया है जिसको आप एडिट करके या कुछ डॉक्यूमेंट्स वगैरह है वो प्रोवाइड करके वापस सबमिट करना है। तो ये रेफरेंस नंबर लेना बहुत ही ज़रूरी है आपके लिए। अब आवेदन इसका ऑफलाइन भी कर सकते हैं और ऑनलाइन कर सकते हैं, मैंने पहले भी बता दिया है। तो ये था कंप्लीट प्रोसेस। अब देखते हैं आवेदन करने का समय। योजना को आवेदन आवेदक की शादी की तारीख से एक महीने पहले या शादी के छः महीने के बीच में करना होगा। अगर आप इससे शादी से एक महीने पहले आवेदन कर रहे हैं तो शादी का कार्ड है वो आपको लगाना होगा, और छः महीने बाद में कर रहे हैं या शादी के तुरंत बाद में कर रहे हैं तो मैरिज सर्टिफिकेट है वो आपको यहाँ पे अपलोड करना होगा। अब राजस्थान Mukhyamantri Kanyadan Yojana के तहत कन्या के विवाह के लिए कितने रुपए की सहायता प्रदान की जाती है? तो इसमें ये इकतीस हज़ार रुपये प्रदान की जाती है, लेकिन अगर बच्ची या लड़की दसवीं पास है तो ये उसको इकतालीस हज़ार रुपये दिए जाएंगे और लड़की ने अगर ग्रेजुएशन कॉलेज कंप्लीट कर ली है तो इक्यावन हज़ार रुपये दिए जाएंगे। अगर दो बच्ची हैं तो ये दान राशि है दोगुनी हो जाएगी। मतलब ये जो है यहाँ पे इकतीस हज़ार रुपये दिखाए गए हैं एक बच्ची के हैं। अगर दो बच्चे हैं तो ये बासठ हज़ार रुपये हो जाएंगे। ये अधिकतम दो बच्चियों के लिए ही दे है, दो से अगर ऊपर ज़्यादा बच्चे हैं तो उनका नहीं मिलेगा, दो का मिल जाएगा आपको।
फिर मुख्यमंत्री कन्यादान योजना का लाभ हो कैसे ले? कन्या विवाह योजना का लाभ लेने के लिए योजना के माध्यम से लड़की की आयु 18 वर्ष होनी चाहिए और कन्या से जिस लड़के का विवाह रहा है उसकी उम्र है वो 21 वर्ष होनी चाहिए। अब योजना का लाभ लेने के लिए आपको मुख्यमंत्री कन्यादान योजना में आवेदन करना है। ये आवेदन कैसे करना है ये मैंने आपको यहाँ पे बता भी दिया है। इसकी ऑफिशियल वेबसाइट भी आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, वहाँ जाके आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। आप ई मित्र के माध्यम से भी कर सकते हैं। अब संपर्क, यदि आपको इस योजना से संबंधित किसी प्रकार की कोई शिकायत है या कोई जानकारी लेना चाहते हैं तो यहाँ स्क्रीन पे एक टोल फ्री नंबर दिया गया है, यहाँ पे आप फ़ोन करके उनसे पूछ सकते हैं या अपनी परेशानी है उसका हल जान सकते हैं, अपना स्टेटस है वो भी आप जान सकते हैं। किसी प्रकार की अगर कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो आप टोल फ्री नंबर दिए गए हैं, यहाँ पे बात करके आप जानकारी ले सकते हैं। मतलब कब तक आपका फॉर्म अपडेट होगा, कब अकाउंट में पैसे आएंगे, सारा सब कुछ है, आप इन नंबर पे पहुँच सकते हैं। अब राजस्थान मुख्यमंत्री कन्यादान योजना 2022 से संबंधित सभी प्रकार की जानकारी को हिंदी में हमने विस्तारपूर्वक बता दिया है। यदि आपको जानकारी पसंद आई है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं, या इससे संबंधित कोई भी सवाल या जानकारी आप जानना चाहते हैं तो आप हमें मैसेज या कमेंट करके पूछ सकते हैं। हम आपके सभी सवालों का जवाब देने की कोशिश करेंगे। तो यह था कंप्लीट वीडियो मुख्यमंत्री कन्यादान योजना के बारे में। इसमें सरकार है वो इक्यावन हज़ार रुपये एक कन्या के लिए दे रही है, दो कन्याओं के लिए यह एक लाख दो हज़ार रुपये हो जाते हैं। तो अगर आपने इस कन्यादान योजना में अपना आवेदन नहीं किया है और आवेदन करना चाहते हैं तो हमने आपको कंप्लीट जानकारी है वो दे दी है, तो आप इसमें आवेदन करके लाभ है वो ले सकते हैं। हमारा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।